Hello friends, एक बार फिर से आपका स्वागत है किड्स बेडरूम वाले ट्यूटोरियल सीरीज में। तो दोस्तों, हमने जैसा कि आपको पहले दिखा दिया है कि मॉडलिंग कैसे करना है, तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Texturing के बारे में, थोड़ी सी Texturing को बेसिक से समझेंगे। तो चलिए फिर बिना देर किए हुए इसको स्टार्ट करते हैं। अब हम लोग इसके अंदर हमारा मॉडलिंग ऑलमोस्ट ये कंप्लीट हो गया था। तो सबसे पहले अब हम यहाँ पे जो बात करने वाले हैं वो करने वाले हैं Texturing के बारे में, राइट। सो यहाँ पे अभी हम Texturing करने वाले हैं। एंड एक चीज मुझे और करनी है, वो ये है कि इसके अंदर अभी गद्दे लगाने थे जो कि नहीं लगा है। आ, हम लोग ट्राई कर रहे थे कि यहाँ से मिल जाए, लेकिन ये तो काम कर नहीं रहा है, और अगर काम नहीं किया तो फिर बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ जाएंगी। So this is my reference, basically this is the reference जो कि हमें यहाँ पे सेट करने हैं। तो इस तरीके से ही हम लोग कोशिश करेंगे इसमें Texturing करने के लिए। तो चलिए आते हैं यहाँ पे। एंड सबसे पहले हमें यहाँ पे क्या करना है, इसमें हमें दीवार की Texturing करनी है। तो चलिए हम दीवार की Texturing करते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आप यहाँ पे इसको जिसकी भी Texturing करनी है उसे आप चाहो तो सिलेक्ट कर लो। तो ये वाला टेक्सचर हमें करना है ना इसको, तो इसको सिलेक्ट करो ना करो कोई फर्क नहीं पड़ता, बाद में आप इसको कर सकते हो। सो now आपको आना है यहाँ पे मटेरियल टैब पे, एंड मटेरियल टैब पे आकर आपको यहाँ से कलर को पिक करना है, ठीक है। अब एक चीज समझो कि अगर मान लो कि हमें इस कलर को पिक करना है, अगर मान लो कि आप देख रहे हो कि आपका यहाँ पे कलर कुछ इस तरीके का है, right. So there is a colour जो कि कुछ इस तरीके का कलर अपने को दिख रहा है। अब एग्जैक्टली अगर हमें यही कलर चाहिए तो मैं कैसे ले सकता हूं, लाइक एग्जैक्टली अगर मुझे यही कलर चाहिए तो मैं कैसे ले सकता हूं। सिंपल है, आपको फोटोशॉप ओपन कर लेना चाहिए, क्योंकि आप यहां से ऐसे पिक करके और आप लाइक इसमें जाकर आप इसको पिक नहीं कर सकते, there is no way. So आपको क्या करना है कि आपको पहले सबसे पहले तो फोटोशॉप ऑन कर लेनी है। एंड फिलहाल के लिए मैं करता हूं यहाँ पे कि जैसे मैं ये वाली कलर यहाँ पे दे देता हूँ। तो देखिए ये कलर मैंने दे दिया। अब ये कलर तो मैंने दे दिया है, बट ये कलर हमें एग्जैक्टली तो नहीं चाहिए। मैं ये यहां से इसको ओपन कर लूंगा, ये कलर ओपन हो गया। And now I will go to this one and pick this colour and copy this code, ठीक है। And then come to the SketchUp and go to edit, edit your colour. Like यहाँ पे आपको जाना है एडिट में, और यहाँ पे आपको जाना है सीधा एडिट में। एंड देखो यहाँ पे आपको मिलेगा वो चीज कि कौन से कलर को आपको यहाँ पे देना है। बट प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे जो आपकी वैल्यू है वो आपको कोड पेस्ट करने का यहाँ पे कोई जगह नहीं है, कोड को आप पेस्ट नहीं कर सकते यहाँ पे, ठीक है। ये थोड़ा सा एक यहाँ पे इश्यूज है, तो don't worry, आपको यहाँ पे जाना है and then find this value one nine eight one four six and eight eight, Go to SketchUp and put one nine eight and then one four six and eight eight, and this is the same color of your reference. This is the same color. तो ये कलर आप यहाँ पे ले लिया, आ गई आपकी ये कलर। तो सिंपल है, ये तरीका है जिससे आप यहाँ पे काम कर सकते हो। अब आते हैं यहाँ पे, तो अगर आप फोटोशॉप की, इसीलिए फोटोशॉप हर जगह ही जरूरत होता है। अगर आप यहाँ पे जाकर देखेंगे तो ये two two one, two one two, two zero five कुछ ऐसा है। Go to the SketchUp and next colour जो हमें लेना है, पहले यहाँ पे आएंगे एंड यहाँ पे आने के बाद हम यहाँ से कलर चूज कर लेंगे। लाइक ये वाला कलर हमने ऐसे चूज कर लिया और यहाँ पे आएंगे टू टू वन, then कितना था यहाँ पे है टू वन टू एंड यहाँ पे है two zero five. This is the colour जो आपको चाहिए। ये मैं इसलिए दिखा रहा हूं आप, ताकि आपको ये समझ में आ जाए कि हमें कलर को अगर स्पेसिफिक कोई कलर अगर हमें सेलेक्ट करनी है तो हम कैसे करेंगे। अदरवाइज आपको जो कलर यहां से लेना है आप वो कलर ले सकते हो, there is no issue. कोई भी कलर हम ले सकते हैं, जरूरी नहीं है कि मुझे यही कलर लेना है। I can use kind of bright colour because बच्चे का रूम है, तो हम कुछ इस तरीके के कलर भी यहाँ पे डाल सकते हैं, ठीक है। पर हम एज अ रेफरेंस काम कर रहे थे, तो एज अ रेफरेंस के लिए मैंने आपको बताया कि यहाँ पे ये कलर हमने यूज करा है, लाइक ये वाली कलर। अब ये सेम कलर अगर यहां डालना है तो हमें क्या करना होगा, हम यहां पे जाएंगे, क्लिक करेंगे एंड then यहां पे क्लिक कर देंगे, तो सेम कलर यहां पे भी आ जाएगा। ऊपर में अगर आप जाकर देखोगे तो अगर आप इसकी सीलिंग चेक करोगे तो सीलिंग भी आ, ऐसे ही है, ये वाली कलर है, सीलिंग में भी यही वाली कलर है। सो don't worry, हमारे पास ये पिकर तो है ही, हम सीलिंग पे भी यही कलर डालेंगे। लेकिन मैं यहाँ पे थोड़ी सी जो सीलिंग की कलर है ना वो थोड़ा सा मैं चेंज करना चाहता हूँ, थोड़ा सा कुछ इस तरीके से आप डाल सकते हो। और ये व्हाइट को भी आप रख सकते हो, इससे क्या होता है ना कि लाइट जो है ना बहुत मस्त आता है, यानी कि लाइट जो आएगी आपको वो बाउंस करके बहुत अच्छा लाइट आपको जनरेट करेगा। सो that's why हम उसको व्हाइट भी ले सकते हैं। And then I am taking this colour and I will put, अच्छा यहाँ पे अभी आप ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि ये ग्रुप है, तो अगर आप इसके अंदर कोई भी कलर ऐसे डालेंगे डायरेक्टली तो it will apply on every single object in this group. So हमें वो नहीं करना है। And then I am coming to this side and just filling this colour. Okay, great.
सो यहाँ पे हो गया अभी अपना काम, कंट्रोल एस कर देते हैं एंड डन। ये तो एक सिंपल सा प्रोसेस हो गया। आप चाहो तो यहाँ पे वीरे के हिसाब से भी आप रेंडर आ, मतलब टेक्सचर कर सकते हो वीरे के हिसाब से। कैसे? So come to this one and this is the V Ray का प्रॉपर्टीज, आपको ये ओपन कर लेना है। सो, मैंने यहाँ ले लिया and this is the material list. इधर और भी चीजें हैं जैसे लाइटिंग वाइटिंग से रिलेटेड है, अभी उधर नहीं जाना है, तो आपको यहाँ पे मटेरियल लिस्ट में आ गए। अब यहाँ पे आपको कौन सी चीजें यूज करनी है ये सारी चीजें आपको यहाँ पे मिल जाएंगी, ठीक है। जो भी आपको यूज करना है ये सब कुछ यहाँ पे आपको डायरेक्टली यहाँ से ऐसे मिल जाएगा। अगर आप इधर जाएंगे तो इधर आपको ये वीरे से रिलेटेड जो भी चीज है वो सब कुछ यहाँ पे है। आप अगर इधर जाएंगे तो इधर में आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे, लाइक आपको सेरामिक एंड ये प्रोसेलिन चाहिए, या आपको कारपेंट चाहिए, या आपको डायग्रामेटिक चाहिए, कंक्रीट चाहिए, इमर्सिव लाइट्स चाहिए, फोम चाहिए, फैब्रिक चाहिए, everything is here, everything. So अगर आपको कुछ लाइक वॉल पेंट्स एंड ये चाहिए, लाइक वॉल में चाहिए थोड़ा सा कि वॉल में पेंटिंग जैसा कुछ, तो आप यहां से ले सकते हो। क्या करना है, इसको राइट क्लिक करना है, पहले करना है इसको ऐड टू सीन। जैसे ऐड टू सीन करेंगे ये यहां पे आके ऐड हो जाएगा, ऐड हो गया। अगर मैं इसको यहां पे लाके से डाल दूं, आप देखोगे यहां पे ये आ गया ऐसा। लेकिन अभी आप सोचोगे कि सर ये तो ऐसा व्हाइट दिख रहा है, क्यों? चलिए मैं आपको रेंडर करके दिखाता हूं। ये व्हाइट नहीं दिखेगा, ये बहुत ही एक अच्छा वाला कलरफुल वॉल दिखेगा आपको। Just wait. And this is the render interactive, means कि whatever you will like apply it will take render automatically. And see, you can see कि यहाँ पे ये, और मैं इसको थोड़ा सा अभी लाइक ऐसे कर सकता हूँ। यहाँ पे अगर क्लिक करेंगे तो this is like this is a kind of selective render, कि मतलब आपको जितना रेंज डालेंगे उसको ही सिलेक्ट करेगा। और आप देख सकते हो यहाँ पे एक रेड कलर का बहुत ही अच्छा सा एक वॉल आ गया। एंड अभी आपको यहाँ पे चीजें उतनी क्लियर नहीं समझ में आएंगी क्योंकि यहाँ पे जो प्रॉब्लम है वो है लाइट का, हमने अभी तक कोई लाइट यूज नहीं किया है, that's why. Okay done. So अभी मैं इसको ये कर देता हूँ, और चलो अभी मैं लाइट भी यूज कर ही लेता हूँ, because light use नहीं करेंगे तो टेक्सचर अपने को वैसे भी समझ में नहीं आएगा। बंद करते हैं इसको एंड सबसे पहले चलो तब इसमें लाइट ही लगा लेते हैं। सो लाइट लगाने के लिए आपको क्या करना है कि आपको लाइट लगाने के लिए इसी वीरे टैब के अंदर में आपको यहाँ पे भी लाइटिंग के ऑप्शंस मिल जाएंगे। एंड लाइटिंग यहाँ पे आपके सारे लाइट्स जो हैं वो यहाँ पे अवेलेबल हैं। क्लियर है? So before that I think we need to set a camera. ठीक है, हमें एक कैमरा सेट करना पड़ेगा, बट कैमरा के लिए हमें कुछ खास ऐसा करना नहीं है। मैं सबसे पहले क्या करता हूं कि यहां से थोड़ा सा इसको एक्सटेंड करता हूं।
थोड़ा सा इसको ऐसे एक्सटेंड कर लेता हूं। क्यों कर रहा हूं मैं आपको बताता हूं। एक्सटेंड इसलिए कर रहा हूं कि थोड़ा आगे चल के ना, मतलब हमें कैमरा वैमरा लगाने में, सीन सेटअप करने में मुझे थोड़ी सी आसानी हो जाएगी, इसलिए मैं चाहता हूं कि यहाँ पे थोड़ा सा इसको एक्सटेंड कर लो। सो ये मेरा एक्सटेंडेड पार्ट है, that is the very important for us. अब हमें क्या करना है कि अब हमें यहां पर एक वॉल भी लगानी है, यानी कि इसे हमें क्लोज करनी है। क्लोज कर लीजिए। क्लोज इसलिए करना है ताकि आपकी लाइटिंग जो है ना वो एकदम प्रॉपर हो। चलिए अब हमें यहाँ पे इसके अंदर वो सीन सेटअप करना है, तो हम इसके अंदर चलते हैं और आ गए हम इसके अंदर। सी अभी यहाँ पे हम थोड़ा सा ऐसे पीछे करते हैं। लाइक आप यहाँ पे भी एक चीज इस्तेमाल कर सकते हो, that is a look around and this is the walk. So like थोड़ा सा आप यहाँ पे ऐसे वॉक सेट कर सकते हो, बहुत मस्त चीजें हैं यहाँ पे, तो ये आपकी ऐसे सेट हो जाएगी। तो I think ये परफेक्ट है, ठीक है। थोड़ा सा इधर का वॉल दिख रहा है मुझे, जो कि मुझे नहीं दिखाना है, तो मुझे लगता है कि ये वाली चीज परफेक्ट है। And done. And आप इसको थोड़ा सा सामने की ओर भी जा सकते हो, ऐसे भी रख सकते हो। ग्रेट। कंट्रोल एस करिए एंड सबसे पहले सीन पे क्लिक कर लीजिएगा, क्योंकि सीन आपका प्रॉपर होना चाहिए, बाद में यही सीन आपको सबसे ज्यादा काम आने वाला है, ठीक है। आप यहाँ पे आकर इसको रीनेम भी कर सकते हैं, लाइक आपको कैमरा वैमरा रखना है, क्या रखना है, तो इसके लिए हम इसको सेट कर सकते हैं, बट don't worry, अभी हमारा यहाँ पे काम हो गया। तो ये मेरा बेसिक सा सीन है जिसके ऊपर हम रेंडर वेंडर सब कुछ करेंगे। अब आपको क्या करना है कि अब आपको यहाँ पे आना है एंड मुझे यहाँ पे कुछ लाइट लगानी है। तो सबसे पहले ये जो कोप लाइट वाली सिस्टम है ना, ये मैं लगा लेता हूं। तो इसके अंदर जाता हूं। Oh my goodness, so I think मैंने इसको ग्रुप नहीं किया है, तो आप इसको सबसे पहले तो राइट क्लिक करिए और इसको कर लीजिए मेक ग्रुप, ताकि ये एकदम ग्रुप में रहे। लाइट कैसे इस्तेमाल करेंगे, तो आप यहां पे आएंगे तो ये लिखा हुआ है convert to mesh light, this is the light intensity tool, this is the dome light and this is the omni, सब कुछ। तो हमें क्या करना है, ये मेस है तो इसको हमें करना है convert to mesh light. Click कर दो। आपने जैसे ही क्लिक किया ना तो ये मेस लाइट में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। अभी चलो मैं थोड़ा सा आपको दिखाता हूं रेंडर करके कि एग्जैक्टली ये कन्वर्ट हुआ है या नहीं हुआ है। So take a render and इस पर क्लिक करिए। सो, आपको अभी दिखाई देगा कि वहां पे एक लाइट जलता हुआ आपको नजर आ जाएगा।
डन। सो ये लाइट अभी चल रहा है, तो चलिए मैं इसको बंद करता हूं and I will take a interactive render right, okay, ताकि बार बार मुझे उसको नहीं करना पड़े। तो उसके लिए थोड़ा सा यहाँ पे रेंडर में आपको सेटिंग करना पड़ेगा। लाइक ये हाई क्वालिटी जो हमने रखा था नाइनटी ट्वेंटी थाउजेंड एट्टी का कुछ ऐसा रखा था, तो उसको हम कम कर लेते हैं एंड इसको हम कर लेते हैं लाइक नाइन सिक्सटी कर लेते हैं, ठीक है। And then click on the interactive render. Interactive render पे क्लिक कीजिए तो ये क्या होगा कि आप जो भी चेंजेस करेंगे वो आपके रेंडर में यहाँ पे दिखाई देगा। सो जस्ट मैंने इंटरैक्टिव रेंडर को ऑन किया है, कहीं हमारा sketchup बंद ना हो जाए। सो एक बार यहाँ पे आओ और एक चीज यहाँ से हम हटा देते हैं जो कि थोड़ा सा स्लो कर लेगा, that is, और ये जो वेरी हाई क्वालिटी वगैरह ना, इसको हमें थोड़ा सा कम कर लेना है। सो बंद करो एक बार एंड एक बार जस्ट ये वाला रेंडर ऑन करिए। ओके, सो सी अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो मैं इसको पूरा ना करके सिर्फ इंटरैक्टिव रेंडर को यहाँ पे ऑन करता हूँ, इस पोर्शन को सिलेक्ट करता हूँ and then go to this one and go to light option. See there is a V Ray mesh light, इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे वीरे के से रिलेटेड सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। ये देखो यहाँ पे इंटेंसिटी जो है वो अभी थर्टी है, मैं इसको कर देता हूँ हंड्रेड और अभी देखिए यहाँ पे लाइट्स आना शुरू हो जाएगा थोड़ा, ठीक है। ये देखिए आप इसका चाहो तो यहां से कलर भी चेंज कर सकते हो, सी एंड एम्बियंस जो है इसी हिसाब से यहाँ पे आपका आएगा। आप जैसा कलर यहाँ पे डालेंगे उस कलर के हिसाब से ही यहाँ पे एम्बियंस आएगा। तो लाइक मैं इसको ऐसे कर लेता हूँ, थोड़ा यहाँ पे थोड़ा सा ऐसे रेडिश रखता हूँ एंड that's good. और रेड नहीं रख, रखना चाहिए क्योंकि बहुत वाइब्रेंट कलर होता है, तो मैं थोड़ा सा कूल कलर यहाँ पे डाल सकता हूँ, कूल वाला कलर आप डाल सकते हैं लाइक ऐसे। अभी यहां से मैं बंद करता हूं and now intensity is fine, unity unit sorry units, so इसको आप चेंज करके देखो, लाइक रेडिएंट पावर कर दो and this will be invisible रहेगा या नहीं रहेगा, नहीं आपको देखो नो डीके, अगर ये अगर आपने यहां से डीके को ऑफ कर दिया ना तो ये पूरे घर में फैल जाएगा, लाइट जो है पूरे घर में फैलना शुरू हो जाएगा। चूंकि रेडिएंट पावर है इसकी, यहाँ पे रेडिएंट पावर है तो इसको और बढ़ाइए, लाइक आप इसको कर दीजिए फाइव हंड्रेड और देखो लाइट अभी पूरे घर में फैलना शुरू हो जाएगा। सी पूरे घर में इसका जो एम्बियंस है आना शुरू हो जाएगा। अगर आप डीके को रखेंगे तो ये लाइट थोड़ा सा कम हो जाएगा। नो डीके मतलब कि कोई डीके नहीं है, मतलब लाइट चारों तरफ फैल जाएगा। एंड डीके का मतलब होता है कि लाइट स्मूथली आपको स्प्रेड करेगा। तो अभी देखिए मेरा ये काफी, चलिए सो ये डन।
अब ये तो मैंने लगा लिया, अभी मैं इसको करता हूं बंद एंड ये पहले इसको हटा लेता हूं और ये देखिए पूरे घर में ये लाइटिंग आनी शुरू हो गई है। मैं इसको बंद कर लेता हूं and now coming to this one and select this light, अंदर जाओ और यहां पे सिलेक्ट कर लो and convert to mesh light, convert to mesh light. देखो एक और मेश लाइट आपका ऐड हो गया एंड यहां से आप किस कलर का लाइट देना चाहते हो वो भी दे लीजिए। तो लाइक मैं थोड़ा सा ग्रीन रखता हूं एंड यहां से कर लेता हूं इसको रेडिएंट पावर, इसको कर लेता हूं three hundred, right. And then again click on this one and take a render. चलिए, और ये देखिए बहुत ही खूबसूरती के साथ यहाँ पे लाइट्स आपके चारों तरफ जाते हुए दिख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरती के साथ। सो, ये जो भी इंटेंसिटी है वो आप पे डिपेंड करता है कि आप इसको कितना रखना चाहते हो, नहीं रखना चाहते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर मैं चाहूं कि इसको मैं व्हाइट कर लूं, लाइक एकदम व्हाइट लाइट रहेगा, कोई वो नहीं देना है मुझे, आप वो भी दे सकते हो। और लाइक इसको मैं कर लेता हूं फाइव हंड्रेड, रेडिएंट पावर को ल्यूमिनेंस पावर में कन्वर्ट करके देखो। So these are this is the basically radiant power is good, और आप डिफॉल्ट भी रख सकते हो। तो आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत ही अच्छी लाइट यहाँ पे आएगी। मैं इसको थोड़ा और बढ़ाता हूँ, लाइक बारह सौ कर देता हूँ। सो आप देखेंगे कि यहाँ पे लाइट आपको उस तरीके से आपको मिलना शुरू हो जाएगा। सी यहाँ पे लाइट काफी बढ़िया से आपको यहाँ पे मिलना शुरू हो जाएगा। सो, मैं क्या करता हूँ कि इसको मैं जैसा था मैं थोड़ा सा ग्रीन रखता हूँ ऐसे, एंड इसकी जो इंटेंसिटी है वो लाइक टू हंड्रेड कर देता हूँ, that's it. अभी चलिए, अभी मैं इसको यहाँ से कर देता हूँ बंद एंड आ जाते हैं बाहर। और क्योंकि मुझे यहाँ पे एक और लाइट लगानी है, इतना लाइट से होगा नहीं, वो तो एक कोप लाइट वाला लाइट हो गया था। सो अब हमें और भी यहाँ पे लाइटें लगानी है, तो मैं एक लाइट यहाँ लगाता हूँ, यहाँ लगाऊंगा एक लाइट। तो उसके लिए हमें क्या करना है कि हमें यहाँ से लेना है स्फीयर लाइट है, देखो यहाँ से I S light है, I S light हम बाद में बताएंगे आपको, डोम लाइट है। So we need sphere light and sphere light हम यहाँ पे लगा देंगे ऐसे, done. This is the sphere light जो कि मैंने यहाँ पे लगा दिया। अब मैं इसको वापस यहाँ पे जाता हूं and again hit render and go to this one. This is your sphere light, intensity is very low, so you can make it like two hundred and see this is the light जो कि आपको यहाँ पे दिख रहा है। इसको मैं कर देता हूँ रेडिएंट पावर। जैसे ही रेडिएंट पावर करेंगे लाइट बहुत ही खूबसूरती के साथ आना यहाँ पे शुरू हो जाएगा।
सो ये देखिए अभी लाइट हमारे घर में प्रॉपरली आ रहा है, ठीक है। और भी हमें चीजें लगानी होगी, लाइक टेबल लैंप वगैरह बहुत सारी चीजें लगानी होगी, लेकिन अभी हमारे पास वो अवेलेबल नहीं है। सो that's why अभी हम थोड़ा सा उसको इग्नोर कर रहे हैं। और आप देख सकते हो यहाँ से लाइट काफी बढ़िया लाइट आपके घर के अंदर आ रहा है। ऊपर की जो रोशनी है वो भी एक बहुत अच्छी सी कॉम्बिनेशन बना रही है। And now you can see the texture कि it's looking very nice. So texture में यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो टेक्सचर तभी समझ में आएगा जब थोड़ी सी लाइट होगी घर के अंदर, ठीक है, तो टेक्सचर तब समझ में आएगा। और ये देखिए मैंने यहाँ से वीरे का स्फीयर लाइट लगाया है, इसकी इंटेंसिटी कुछ ऐसी रखी हुई है, that's it. अभी मैं इसको करता हूं बंद। यहाँ पे बंद करने के बाद मुझे अभी इस घर में और भी लाइटें चाहिए, ऑब्वियस सी बात है लाइट तो चाहिए। तो अपन क्या करेंगे कि अपने यहाँ पे जाएंगे और सपोज मान लो कि एक बड़ा सा लाइट चाहिए घर में, तो इधर भी थोड़ा इधर भी थोड़ा एक लाइट चाहिए। तो मैं क्या करता हूं कि अभी यहां से लूंगा ये वाला light, this is called the rectangle light, and just draw here. आप यहां पे एक ऐसे लाइट लगा दो, ठीक है। और ऐसा ही लाइट मैं एक और लगा देता हूं, लाइक इधर, और या फिर आप थोड़ा इधर लगा सकते हैं, जी बिल्कुल। और अभी हमें क्या करना है कि इस लाइट को ऐसे पकड़ना है एंड पकड़ के इसको कॉपी कीजिए, सॉरी, और यहां पे लगाओ स्लैश, चार लाइटें और, तो ये आपकी लाइटें हो गई। क्योंकि बच्चे का रूम है, लाइट्स आपको प्रॉपर चाहिए, मतलब ऐसा लाइट चाहिए कि उसको अच्छे से दिखे, राइट। हो गया ये। अभी मैं कर लेता हूं इसको कंट्रोल एस एंड then मैं आता हूं यहां पे रेंडर पे, एंड अभी आप देखो आपको रेंडर यहां पे समझ में आ जाएगा। एंड जाते हैं हम इसके अंदर, और यहाँ पे देखिए हमने दो रेक्टेंगल लाइट लिए हैं। तो अभी देखो एक्चुअली मैंने रेक्टेंगल लाइट तो चार पांच लिया है, लेकिन यहाँ पे दो ही क्यों दिखा रहा है, इसलिए दिखा रहा है क्योंकि एक को ना मैंने कॉपी किया है। तो अगर कॉपी करोगे तो इसका मतलब है कि वो इंस्टेंस में कॉपी हो रहा है, मतलब एक का चेंज करोगे सबका चेंज हो जाएगा। तो चलिए मैं इसका भी कर लेता हूं लाइक हंड्रेड, और इसको कर लेता हूं लाइक रेडिएंट पावर, एंड इसका भी मैं कर लेता हूं हंड्रेड, एंड इसका भी मैं कर देता हूं रेडिएंट पावर। तो अभी देखिए आपके घर में लाइट्स जो है वो एनफ लाइट्स आपको दिखाई देंगी।
Enough lights आपके पास होगा and bounce, reflections, everything is looking now perfect. तो ये हो गया। अभी अभी मैं एक काम करता हूं कि इसको थोड़ा ओरिजिनल रेंडर करता हूं। Original render in the sense कि ये वाली रेंडर मैं एक बार फाइनल कर लेता हूं और देखता हूं कि इसमें क्या होता है। सो, उसके लिए थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा, जस्ट वेट। सो फ्रेंड्स, इस क्लास में रखते हैं इतना ही। हम आपको इसका आउटपुट नेक्स्ट क्लास में दिखाएंगे because ये वीडियो थोड़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी तो फिर आपके लिए थोड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा। तो चलिए, उम्मीद है कि आपको ये समझ में आया होगा और किसी भी तरह का क्वेश्चन है तो Comment Box में बता दीजिएगा। एंड चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and thank you so much for watching this video.